गुड मॉर्निंग, जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Jnv mantra पर। तो चौथा अध्याय जो है आपका भिन्न आकृति छांटना, ऑड मैन आउट, मतलब कि अलग आकृति को छांटना होगा। और आपको इसमें जो है कि चार पांच प्रकार के हैं, तो मैं फटाफट उनको आपको बता देता हूँ, समझा देता हूँ। तो इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो बिना देर के चलिए मैं आपको पूरा जो जितने भी प्रकार हैं इसमें चार पांच आपको बता देता हूँ। समझ में नहीं आएगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है आपका समान आकृति के घूर्णन के आधार पर वर्गीकरण। जैसा कि आप लोग इसमें प्रश्न आकृति जो है कि इसी में आपकी उत्तर आकृति भी छिपी हुई, जो ये उदाहरण फर्स्ट है आपका समान आकृति के घूर्णन पर, मतलब घूर्णन मतलब कि जैसे जो आकृतियां आपको दी होंगी वो घूम रही होंगी, तो उन आकृतियों में से जो चारों में से आकृति कौन सी भिन्न होगी, कौन सी अलग होगी आकृति, उन चारों में से कोई एक आकृति होगी जो चारों से भिन्न होगी, अलग तरह की होगी, तो वही आपका आंसर होगा। ठीक है, जैसा कि आप लोग इस प्रश्न आकृति में देख पा रहे होंगे कि जो ये आपका है एक यस की आकृति का बना हुआ शेप है और इसमें एक एरो है, और यस आकृति जिधर खत्म हो रही है, एंड हो रही है, वहां पर एक ब्लैक डॉट है। ठीक है, जिधर ब्लैक डॉट है उधर ही एरो का फेस यानी एरो का मुंह भी है। ठीक है, आकृति जो है कि फिर अब घूम करके इसका जो फेस है यानी कि सामने कैसा जो मुंह है इसका दाहिनी तरफ हो गया, इस कॉर्नर से दाहिनी की तरफ घूम गया, लेकिन ये चीज़ सेम है आपकी यस आकृति के जो एंड जहाँ पर हो रहा है वहीं पर ब्लैक डॉट है और एरो भी उसी साइड है। ठीक है, उसके बाद फिर से जो है कि तीसरी आकृति में जो है कि यस जो है सेम वही है, आखिरी में उसके डॉट है और डॉट की तरफ ही एरो का मुंह है। ठीक है, लेकिन जो चौथी आकृति है आपकी, आप लोग देख पा रहे होंगे यस तो बना है, ठीक है, उसका डॉट भी है एंड में, ठीक है, लेकिन एरो जो है आपका वो एरो का फेस जो मुंह है वो दूसरी साइड है, यानी कि ये आपका उत्तर हो जाएगा बच्चों, जो ऑप्शन नंबर डी है ये आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये इन बाकी चारों आकृतियों में से भिन्न है, यानी कि तीन लगभग एक तरह से समान है, किसी चीज़ को फॉलो करें किसी क्रम में ही है, एक तरह से एक जैसी है, लेकिन जो चौथी आकृति आपकी डी वही अलग है और वही आपका उत्तर होगा। तो इसी प्रकार के क्वेश्चन है इसमें चार पांच प्रकार के हैं। तो ये पहला प्रकार था। अगला प्रकार मैं आपको दिखा देता हूँ। अगला जो प्रकार है आपका आकृतियों के विभाजन के आधार पर, जैसे कि कोई भी आकृति दी होगी, विभाजन मतलब कि उनको दो हिस्सों या तीन हिस्सों में बांटा गया होगा। तो आप लोग जैसा कि उदाहरण में देख पा रहे होंगे, जो उदाहरण इसमें दिया हुआ है, पहले में एक सर्कल है, फिर एक ट्रायंगल है, एक स्क्वायर है, फिर उसके बाद फिर एक ट्रायंगल है, ठीक है, लेकिन उसका जो साइड है दूसरी तरफ है। तो आपको इसमें भिन्न ढूंढना है। देखिए ये सर्कल है, इसको भी बांटा गया है, ठीक है, ये ट्रायंगल है, ट्रायंगल को बिल्कुल बीच से आधे हिस्से पे बांटा गया है, स्क्वायर जो है उसको भी बिल्कुल बीच से आधे हिस्से पे बांटा गया है, और ये वाला ट्रायंगल जो इसको भी बिल्कुल बीच से आधे हिस्से पे बांटा गया है। लेकिन जो सर्कल है, सर्कल को आप लोग ध्यान से देख पा रहे होंगे कि जो कि बीच से बिल्कुल जो आधे से अगर इसको आप बांटेंगे तो ये लाइन जो है बिल्कुल इसकी यहाँ पर आएगी बीच में।
लेकिन इसको बांटा कहाँ से गया है, नीचे से, यानी कि ये आकृति जो है बाकी आकृतियों से भिन्न है, क्योंकि इन तीन आकृतियों को जो कि बिल्कुल आधे मिडिल से ही बांटा गया, बिल्कुल हाफ है वो तीनों एक दूसरे की, लेकिन जो सर्कल है वो हाफ नहीं है क्योंकि उसको यहाँ से बांटा गया है, इसलिए आपका ऑप्शन जो ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, ये आपका ऑप्शन सही है। ठीक है, इसी का जो है कि आकृतियों के विभाजन के आधार पर ये उदाहरण एक था, आपको इसका दूसरा उदाहरण मैं दिखा दे रहा हूँ। अगला जो उदाहरण है आपका आकृति विभाजन का, आप लोग देख पा रहे होंगे इसमें चार तरह की आकृतियाँ दी हैं, एक ट्रायंगल है, सर्कल है, स्क्वायर है और एक पंचभुज है। इनको जो है कि बांटा गया है, किस कैसे बांटा गया है, जैसे कि इसमें जो है कि कॉर्नर से सेंटर मिला के, इस कॉर्नर से इसके सेंटर भुजा पे मिला के इसको एक तरह से क्रॉस करके काटा गया। तो इसमें आप देख पा रहे होंगे एक दो तीन चार पाँच छः, ट्रायंगल में कितने हिस्से बन रहे हैं बांटने के बाद, छः हिस्से बन रहे हैं। सर्कल में कितने बन रहे हैं बांटने के बाद, बिल्कुल हाफ हाफ पे किए गए हैं, तो एक दो तीन चार, चार इधर का आठ हिस्से बटे हैं। स्क्वायर में यानी वर्ग में कितने हिस्से बटे हैं, इसके भी दो दो चार दो छः दो आठ, आठ हिस्से। और जो पंचभुज है इसके भी दो, ये दो चार और ये दो छः और ये दो मिलकर के आठ, यानी कि ये तीन आकृतियाँ जो बी सी डी तीन ऑप्शन है, इसमें जो है कि सर्कल, स्क्वायर और पंचभुज को जो है कि बांटने के बाद ये इनके आठ हिस्से बने हैं। लेकिन जो ट्रायंगल को जब बांटा गया है तो इसके छः ही हिस्से हैं, यानी कि ये बाकी तीन आकृतियों से भिन्न है, इसीलिए आपका जो ऑप्शन ए जो है कि बिल्कुल राइट हो जाएगा, यही आपका ऑप्शन सही है। आकृति विभाजन के आधार पर इस प्रकार के क्वेश्चन आपके आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो चलिए आपको अगला प्रकार में इसमें का बता देता हूँ इस अध्याय का जो भिन्नाकृति छांटने का है। अगला जो प्रकार है भिन्नाकृति छांटने में का, इसमें है रेखाओं या भुजाओं की संख्या पर आधारित। जो रेखाएं या भुजाएं जो भी होंगी उनकी संख्या पर आधारित इसमें जो है कि प्रश्न है आपका, ये उदाहरण है पहला इसका। इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे कि चार आकृतियां दी हुई हैं, ए बी सी डी, चार ऑप्शन में है। पहले में क्या है, एक सर्कल के अंदर जो है कि चार जो है कि रेखाएं या भुजाएं इसको मान लीजिए, या फिर पत्ती मान लीजिए, चार पत्तियां हैं या चार फूल हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। बी ऑप्शन में जो है कि दो फूल हैं, सी में तीन है और डी में क्या है, तीन चार सात एक आठ, आठ है, ठीक है। तो <clears throat> इसमें समझना आप लोग को ये है कि जो ए ऑप्शन में है इसमें चार है, चार यानी कि दो जोड़े, एक दूसरे के दो दो जोड़े हैं, दो दो, ठीक है। बी ऑप्शन में क्या है, इसमें भी दो है, एक जोड़ा है यानी कि। सी ऑप्शन में क्या है कि एक जोड़ा है लेकिन एक सिंगल बच रहा है, ठीक है। और डी ऑप्शन में क्या है कि इसमें तीन दो पाँच तीन आठ है, आठ यानी कि चार जोड़े, दो चौके आठ होते हैं, यानी कि इसमें चार जोड़ी जो है कि फ्लावर की पत्तियां हैं। लेकिन सी ऑप्शन में क्या है कि एक जोड़े है और एक अलग है, यानी कि ये जो है कि बाकी आकृतियों से जो कि ऑप्शन सी आपका है वो भिन्न है, तो यही आपका आंसर यानी कि उत्तर हो जाएगा। ये आपका रेखाओं भुजाओं संख्या पर आधारित का है। तो इसका दूसरा उदाहरण भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। रेखाओं भुजाओं या संख्या पर आधारित का जो उदाहरण दूसरा है आपके सामने, ये चार ऑप्शन इसमें दिए हुए हैं, चार बॉक्स में ए बी सी डी, आप लोग देख पा रहे होंगे इसमें ध्यान से आप लोग देखेंगे और समझेंगे इसको कि पहली आकृति जो ऑप्शन ए है इसमें क्या है, तीन रेखाएं यानी तीन लाइन है, तीन रेखाएं हैं, एक ही दिशा में दिख रही हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं, तीन है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी में क्या है, इसमें भी तीन रेखाएं हैं, तीनों अलग अलग है, जुड़ी नहीं है, आप लोग देख पा रहे होंगे कहीं एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, क्रॉस नहीं कर रही हैं, बिल्कुल अलग अलग है तीन। सी ऑप्शन में क्या है, इसमें जो है कि तीन रेखाएं, इसमें भी तीन है, दो जो है कि एक साथ पैरेलल है और एक लंबवत यानी कि खड़े में है। डी ऑप्शन में क्या है, इसमें दो लाइनें हैं, दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं, तो इसमें आपको समझ में आ गया होगा मिलाने से ही कि ये डी ऑप्शन ही अलग है। क्यों? क्योंकि ए में भी तीन रेखाएं हैं, बी में भी तीन है, सी में भी तीन है, लेकिन डी में क्या है, दो हैं जो एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, यानी कि डी ऑप्शन जो है आपका सबसे अलग है, ठीक है। तो यही आपका उत्तर हो जाएगा बच्चों। तो आशा है आपको समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं अगले प्रकार में, इसमें भिन्न आकृति छांटना जो चौथा अध्याय आपका, इसमें चौथा प्रकार आपका क्या है दिखा देते हैं आपको हम, और अच्छे से बता भी देते हैं उसको, आप लोग समझ जाएंगे तो आपको परीक्षा में कोई भी परेशानी नहीं होगी। अगला प्रकार जो है आपका भिन्नाकृति छांटने में का बच्चों, ये है चौथा, आकृति के प्रतिबिंब पर आधारित। प्रतिबिंब वाला मैंने आपको शायद पहले ही अध्याय में बताया था कि एक जल प्रतिबिंब और एक मिरर दर्पण का जो है प्रतिबिंब होता है और आकृति का था उसमें, ठीक है। तो दर्पण और जल दो ही प्रतिबिंब वाला जो है कि ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या है, आपको मैंने बताया था दर्पण में जो क्या है राइट टू लेफ्ट होता है, ठीक है, और जल प्रतिबिंब जो होता है उसमें आकृति का जो प्रतिबिंब जो बनता है उल्टा यानी ऊपर से नीचे की तरफ बनता है, ठीक है। तो आप लोग इसमें देख पा रहे होंगे ये जो ऑप्शंस दिए हुए ए बी सी डी, इन चारों में आपको भिन्न आकृति छांटना है, क्योंकि ये चौथा अध्याय है तो भिन्न कैसे होगा, आप लोग को अलग आकृति इन चारों में से छांटनी है, बताना है, सही उत्तर आपका वही होगा। ए ऑप्शन जो है आपका, अगर इस ट्रायंगल के बीच से आपका जल प्रतिबिंब की तरह अगर इसको ट्रीट किया जाए सेंटर से बिल्कुल, तो आप लोग देख रहे होंगे कि ठीक इसका उल्टा है, जो कॉर्नर इसका ऊपर है ट्रायंगल का वो बिल्कुल नीचे हो गया, ठीक उससे सटा हुआ उल्टा हो गया है, ठीक है। तो ये तो जल प्रतिबिंब का हो गया, और ये जो स्क्वायर है इसका भी जल प्रतिबिंब आप करेंगे तो सेम आ जाएगा इसका ही, ठीक है। सी ऑप्शन में क्या है, एक पंचभुज है, इसका भी जल प्रतिबिंब जो ऊपर से नीचे करेंगे तो आप देख रहे होंगे पंचभुज में जो इसका नुकीला हिस्सा जो उभरा हुआ जो बाहर है वो क्या है, उसका नीचे होना चाहिए बिल्कुल, यानी कि जो इसका बेस है बेस बिल्कुल इससे सटा होना चाहिए जल प्रतिबिंब में या फिर मिरर में, जो भी जिस साइड से भी वो चिपका होता है मिरर या फिर जल, उस साइड से उसका जो सटा हुआ हिस्सा होता है हमेशा वो नज़दीक होता है। तो आप लोग इसमें देख पा रहे होंगे इसका जो सटा हुआ आधार है वो बिल्कुल नीचे या दूर है, यानी कि सी ऑप्शन ये तो अलग है इन दोनों से। डी को भी देख लेते हैं, डी में क्या है, एक षटभुज है, इसको भी जब जल प्रतिबिंब में करेंगे हम तो बिल्कुल आप लोग देखेंगे कि इसका ठीक उल्टा प्रतिबिंब इसमें बनेगा, ये सेम है, यानी कि ऑप्शन सी जो है आपका ये बिल्कुल भिन्न है। प्रतिबिंब के आधारित वाला जो चौथा प्रकार है आपका, ऑप्शन नंबर सी जो है कि इस उदाहरण में आपका सही हो जाएगा। तो चलिए आपको अगला प्रकार बता देते हैं हम। अगला प्रकार जो पांचवा है आपका चौथे अध्याय का भिन्नाकृति छांटने में का पांचवा है विषम आकृतियों का चयन करना, ठीक है। इसमें आपका जो उदाहरण फर्स्ट है विषम आकृति, आपको इसमें से चूज करना है, वही आपका आंसर आंसर होगा ए बी सी डी चार ऑप्शन में से। चारों ऑप्शन आप लोग ध्यान से अगर देखेंगे तो आपको जो भिन्न आकृति आकृति जो है कि बिल्कुल क्लियरली समझ में आ जाएगी। जैसे कि इसमें आप लोग देख रहे होंगे आकृतियाँ क्या हैं, एक स्क्वायर है जिसके साथ एक तीर की तरह डंडी लगे, यानी स्क्वायर वाला तीर है, एक ट्रायंगल है बिल्कुल, और एक ट्रायंगल एक एरो ये है, ठीक है, त्रिभुज के साथ लगा हुआ है।
दूसरी आकृति बी में जो है कि एक ट्रायंगल ये भी है और एक इधर है, तो इनका हमको लग रहा है कि ये फेस घूम रहे हैं, तो आप लोग फेस को ट्रीट करिए, फेस को देखिए कि कौन कौन सा घूम रहा है। जैसे कि इसमें देखिए ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल दोनों का जो फेस है, जो नुकीला हिस्सा है वो दाहिनी तरफ है, यानी एक ही तरफ है। ये एरो वाले ट्रायंगल का भी, त्रिभुज का भी, और जो सिंगल त्रिभुज है उसका भी, दोनों का मुंह जो है कि बिल्कुल सामने है ए ऑप्शन में। बी में क्या है, बी में भी देखिए आपका जो त्रिभुज का जो नुकीला हिस्सा है दोनों में, एरो वाले में भी और इसमें भी, दोनों का एक ही तरफ है। सी ऑप्शन में भी इस त्रिभुज का भी नुकीला हिस्सा सामने है और इसमें भी सामने है। डी ऑप्शन में क्या है कि ये जो ट्रायंगल यानी त्रिभुज है इसका नुकीला हिस्सा इस साइड है, लेकिन एक ट्रायंगल एक त्रिभुज जो उसका नुकीला हिस्सा इधर है, यानी कि ऑप्शन डी जो है कि आपका इन चारों में से भिन्न है यानी अलग है, यानी कि ये आपका उत्तर हो जाएगा। आपको इसी प्रकार से ध्यान से देखना होगा चित्रों को, आकृतियों को, आप समझ जाएंगे कि आपका उत्तर कौन सा होगा। चलिए इसमें एक और उदाहरण मैं आपको बता दूं। विषम आकृतियों का चयन करने में जो उदाहरण दो है आपका, इसमें भी ए बी सी डी चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। पहला जो ऑप्शन है आपका ए, आप लोग देख पा रहे होंगे जो आकृति है, आकृति के ऊपर तीन जो है कि डंडी या फिर तीन पत्तियां हैं और वो आकृति के नीचे भी तीन है, ठीक है। <clears throat> ऑप्शन बी में जो है कि आकृति के ऊपर जो है कि तीन तीन छः है और नीचे जो है कि तीन दो पाँच है। ऑप्शन बी में ऊपर छः नीचे पाँच, ठीक है, ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, ऊपर छः नीचे पाँच। सी में ऊपर पाँच है, तीन दो पाँच पत्ती और नीचे चार, ऊपर पाँच नीचे चार। और ऑप्शन नंबर डी जो आखिरी ऑप्शन है आपका, ऊपर दो दो चार और नीचे तीन है, ऊपर चार नीचे तीन, यानी कि जो बी सी डी ऑप्शन है इसमें ऊपर छः नीचे पाँच, इसमें सी ऑप्शन में पाँच ऊपर चार नीचे, डी ऑप्शन में चार ऊपर तीन नीचे, यानी कि जो ऊपर की जो पत्तियां हैं नीचे वाली जो एक पत्तियां कम है, ऊपर वाली एक पत्ती अधिक है। जबकि ऑप्शन नंबर ए में क्या है, ऊपर भी तीन है नीचे भी तीन है, यानी कि ये आकृति जो है कि आपकी भिन्न है बाकी आकृतियों से, यानी कि आपका ऑप्शन ए जो है कि सही उत्तर है इस विषम आकृतियों का चयन करने में, यानी कि भिन्न आकृति का चयन करने या छांटने में। तो आपका अध्याय जो चौथा था भिन्न आकृति छांटना, उसका ये आखिरी प्रकार था आपका। तो आशा है आप सभी को समझ में आ गया होगा, समझ में नहीं आएगा तो कमेंट करके हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, हम आपसे अब मिलेंगे अगले वीडियो में आपका जो पांचवा अध्याय है उसमें। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, बाय बाय।